है car starts from rest and moves along the x axis. Car कहाँ से स्टार्ट कर रही है? रेस्ट से, यानी कि ज़ीरो से। Moves along the x axis means straight जा रही है with constant acceleration five metre per second square. Constant acceleration है मीन्स बढ़ या घट नहीं रहा है। फॉर एट सेकेंड्स, एट सेकेंड्स तक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से कार सीधी जा रही है। कहाँ से स्टार्ट किया? ज़ीरो से। इफ़ इट देन कंटिन्यूस, यानी कि उसी एक्सेलरेशन से आगे बढ़ती जाती है विथ कांस्टेंट velocity, velocity भी उसकी सेम रहती है। What distance will the car cover, अब कार की डिस्टेंस कितनी होगी in twelve seconds since it started from the rest. ठीक है, जब वो रेस्ट से उसने शुरू किया है। तो देखते हैं इसको कैसे करना है आपको। पहले आप वैल्यूज़ लिखोगे जो आपको दी हुई हैं। तो यहाँ पर जो आपका गिवन है वो क्या क्या है, यू दिया है आपको ज़ीरो मीटर पर सेकेंड, ए दिया है acceleration five metre per second square, और आपको दिया है टाइम जो कि दिया है आपको एट सेकेंड। यहाँ तक आपको जो दिया है इससे आप क्या निकालोगे, पहले आप एस वन निकाल लोगे। एस वन हो जाएगा आपका U T plus half A T square. U T आपका ज़ीरो है क्योंकि यू ज़ीरो है यहाँ पर, ठीक है, तो ये वैल्यू ज़ीरो आ गई। प्लस लिखा आपने हाफ मल्टीप्लाई ए कितना है आपका five metre per second square, T है आपका एट का स्क्वायर। ये हो जाता है आपका half multiply five multiply eight eight ज़ा सिक्सटी फोर, टू थ्री ज़ा एंड टू टू ज़ा फोर। तो एस वन हो गया आपका फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, यानी कि एस वन की वैल्यू आ गई आपकी जो डिस्टेंस है। अब यहाँ पर हम देखेंगे डिस्टेंस हमारी यहाँ पर आ गई। फिर हमें velocity भी देखना है कि velocity क्या है जिस velocity से वो कंटिन्यू करेगा। तो v की वैल्यू निकाल लेते हैं। V will be equal to u plus A T, u again zero है तो हम यहाँ पर ज़ीरो लिखेंगे, और a आपका है five metre per second square, t आपका है एट, यानी v आपका आ जाता है फोर्टी मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब आपके पास एक डिस्टेंस आ गई जो एट सेकेंड में उसने डिस्टेंस तय की है। फिर आपकी velocity आ जाती है जो कि फोर्टी मीटर पर सेकेंड है। अब वो कह रहे हैं कि कितनी डिस्टेंस कवर करेगी कार ट्वेल्व सेकेंड में, तो हमारी एट सेकेंड में डिस्टेंस ऑलरेडी आ चुकी है, हमें रिमेनिंग फोर सेकेंड की डिस्टेंस चाहिए। ठीक है, तो हम एस टू निकालेंगे distance for remaining four second, जो हमारे बाद के फोर सेकेंड बचे हैं। ठीक है, यहाँ पर टाइम आप लोगों फोर सेकेंड्स, और यहाँ पर आप बजाय इक्वेशन लिखने के लिए आप क्या लिखोगे, फार्मूला लिख लोगे। जो आपका फार्मूला होता है speed is equal to distance upon time, तो डिस्टेंस का हो जाएगा स्पीड इंटू टाइम, यानी कि v multiply T. V यहाँ पर आपका फोर्टी ठीक है, और टी आपका कितना है फोर सेकेंड। तो एस टू आपका आ गया फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, यानी कि वन सिक्सटी मीटर एस टू भी आ जाता है, राइट। अब आपका एट सेकेंड में भी डिस्टेंस आ गई एंड फोर सेकेंड में, यानी कि ट्वेल्व सेकेंड में डिस्टेंस आ गई when the object started from rest. तो यानी कि एस टोटल डिस्टेंस आएगी आपका S is equal to S one plus S two. S one भी आपका वन सिक्सटी मीटर है, एस टू भी आपका वन सिक्सटी मीटर है, तो जो टोटल डिस्टेंस एस है वो कितनी आ गई आपकी थ्री ट्वेंटी मीटर, राइट। तो total distance S will be equal to one sixty, uh, three twenty meters, right. ये आपका आंसर आ जाता है। क्लियर हुआ? इस तरह से आपको क्वेश्चंस कर लेने हैं।